केक बनाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपना टाइमली किस तरीके से आप सारा ऑर्डर एग्जीक्यूट कर रहे हैं वो करना। तो आइए इस वीडियो में बातों ही बातों में मैं केक डेकोरेशन भी सिखाऊँगी और एक perfect home baker with perfect time management करना भी सिखाऊँगी। So welcome back to my channel ViRa's cake delight और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो से आप कुछ नया सीख के ज़रूर जाएँगे। तो दो ऑर्डर तो मैंने रात में मिडनाइट के लिए दे दिया। करीबन ग्यारह बजे के करीब कस्टमर लेकर के चले गए। तो मिडनाइट सेलिब्रेशन का मैंने बहुत ज़्यादा ऑर्डर नहीं उठाया था क्योंकि उस दिन के मैं ऑर्डर्स आपको जो दिखाऊँगी केक्स, उसमें मैंने ऑलरेडी बर्थडे के, एनिवर्सरी के केक्स भी बनाए थे। तो काफ़ी सारे ऑर्डर्स थे तो इसलिए मैं मदर्स डे के लिए रात में नहीं ले पा रही थी क्योंकि लोग छः बजे कॉल करके मिडनाइट सेलिब्रेशन के लिए ऑर्डर दिए थे। तो जब ऑर्डर काफ़ी और उस दिन मुझे पार्टी में भी जाना था, घर में रहना होता तब तो मैं बना देती, तो मैंने नहीं लिया। तो यहाँ पे क्या करके मैं रखी, ये जो फ्लावर्स हैं वो रात में मैं बना के रख ली थी। करीबन जब मैं सारा बेस बना ली रात के दो तीन बजे तक, तो उस वक्त जब तक बेस बन रहा था ना, तब तक मैं सारे नेक्स्ट डे जो मुझे अर्ली मॉर्निंग केक्स देने हैं उसके प्रिपरेशन कर रही थी। जैसे कि गनाश बनाना, ये सारे फ्लावर्स आप एक दिन पहले भी बना के रख सकते हैं फ्रिज में, उसे अच्छे से ढक दीजिए या फिर केक बोर्ड पे बना करके फ्रिज में भी रख सकते हैं आप, और नेक्स्ट डे आप यूज़ कर लीजिए। और इस तरीके से बस हैंड से उठाइए और केक पे प्लेस कर दीजिए। तो जैसा कि मैंने अर्ली वीडियो में ही दिखाया कि कस्टमर ने पिक भेज रखी थी, उन्हें सेम केक चाहिए था। तो मेरा ये केक गनाश बनने से, फूल बन के रखने से बहुत ही जल्दी डेकोरेट हो गया। एक मिनट भी नहीं लगा मुझे ये अर्ली मॉर्निंग में केक देने के लिए। छः बजे भी चाहिए ना कस्टमर को तो भी आप दे पाइएगा, क्योंकि आपने तो सब कुछ कर रखा है, बस थोड़ी सी फिनिशिंग देनी है। तो बस इस केक के बाद आधे घंटे के अंदर ही मुझे ये दूसरा वाला केक देना था। दोनों केक मुझे सुबह सुबह ही देने थे क्योंकि दोनों ही केक चर्च में जाने वाला था, चर्च में मदर्स डे के लिए कटने वाला था। तो दोनों कस्टमर ने पिक भेज रखी थी कि उन्हें किस टाइप का डेकोरेशन चाहिए। तो नॉर्मली क्रीम कलर से या ऑफ वाइट कलर, हल्का सा येलो कलर डालेंगे क्रीम में तो ऑफ वाइट कलर का शेड बन जाता है, उससे फिनिशिंग दे दी। नीचे मैं पर्ल वाला बॉर्डर बना दी और जिस तरीके से फ़ोटो में था हल्का सा पीच शेड और पिंक शेड में दिया हुआ फ्लावर्स, वो सारे फ्लावर्स के कलर कॉम्बिनेशन। और ये कॉम्बिनेशन बनाने के लिए ना आपको अलग अलग बाउल की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली आप पीच शेड बनाइए, उसे वन एम या टू डी नोज़ल में फिल कर लीजिए। उसके बाद जो पीच शेड वाली क्रीम बची है उसी में आप पिंक कलर ऐड कीजिए और आपका ये पिंक और पीच कलर का कॉम्बिनेशन बन के रेडी हो जाएगा। फिर जो मैंने डार्क पिंक या मरून आप कह सकते हैं, इसमें थोड़ा सा लाइट कलर दिख रहा है, डार्क रेड कलर का ये बन के रेडी हुआ था।
उसमें मैंने रेड कलर डाला, सुपर रेड कलर डाला और रास्पबेरी, जिसमें कि पहले से पीच और पिंक मिला हुआ था। तो मेरा ये डार्क शेड वाला कलर बन के रेडी हो गया। टॉपर्स जो भी है मदर्स डे के, ये सारे प्रिपरेशन में एक दिन या दो दिन जब भी मुझे इल्म होता है कि आज के ऑर्डर्स ज़्यादा हो गए ना किसी ओकेज़न के, तो वो मैं बना के रख लेती हूँ। तो केक आप खुद देखिए, जो कस्टमर ने पिक भेजी थी एज इट इज़ बना है या नहीं। तो कस्टमर के अकॉर्डिंग आप केक डेकोरेट करेंगे ना, जैसा कस्टमर को चाहिए होगा आप एग्जैक्टली वैसा बना के देंगे तो आपको ऑर्डर्स काफ़ी सारे मिलेंगे। और फिनिशिंग के स्पेशली ध्यान दीजिएगा कि फिनिशिंग तो अच्छी हो ही, साथ ही आप अपना केक का टेस्ट भी प्रॉपर रखें। तो यहाँ पे कोई ये नहीं था, टॉपर नहीं था एंड मदर्स डे का टैग भी नहीं था, बट मैं यहाँ पे अपने मन से ये दे दी एंड कस्टमर का रिएक्शन था वाओ, ये बहुत ही ज़्यादा उन्हें पसंद आया और उन्हें पिक से भी ज़्यादा उनका ये दिया हुआ केक आया। उनका जब फीडबैक आया एंड उन्होंने दो तीन बार मुझे मैसेज की ना, मुझे वो जो खुशी मिली वो इस मदर्स डे के लिए मेरे लिए तो बहुत ही बड़ी गिफ्ट थी। तो इस तरीके से मैंने देखिए अपना दोनों ऑर्डर पूरा कर लिया। तो अब बाकी के ऑर्डर्स जो मुझे शाम में देने हैं एक टाइम पे, वो मैं कैसे पूरा करूँगी वो आप पार्ट टू में देख लीजिएगा। तो मिलती हूँ वहाँ पर। Thank you so much for watching, bye bye.